आने वाले दिनों के लिए जो फरकास दिया गया है गुजराती स्टेट के लिए ड्राइव एदर प्रिवेल करेगा और हीट वेब की वार्निंग आने वाले पांच दिनों के लिए गुजरात रिजन और सौराष्ट कच्छ दोनों के लिए इसलेटेट प्लिसेस पे और जो ड जहां पर हीडवेप की वार्निंग दी गई है वह सुरेंद्र नगर भाव नगर अम्रेली राजकोट जूनागर और पौरबंदर आज और कल के लिए एहमदाबाद और गुजरात डिस्टिक के कुछ डिस्टिक के लिए वार्म नाइट की भी वार्निंग दी गई है और जहां मेक्सिम टंप्रेचर यहां की बात करेंगे तो एहमदाबाद और गांधी नगर का तो एहमदाबाद का फोटिफॉर पॉर प्वाइंट डिग्री सिल्चियस और विंड की डायक्सण जो प्रिवेल करेगी लैंड रिजन पर वेस्टरली टू नॉर्थ वेस्टरली रहेगी और जहाँ जहाँ पर heat wave की warning दी गई है उन district के लिए orange alert जारी किया गया है आने वाले पाँच दिनों के लिए अभी जो गुजरात रिजन पर लेंड रिजन पर जो wind प्रिवेल कर रही है वो जादा तर नौर्थ वेस्टरली wind है जिसके कारण temperature बढ़ा हुआ है और आने वाले पाँच दिनों के लिए temperature की जो tendency होगी वो लगबग में एक से दो डिगरी Celsius का राज tendency रहेगी पुरे गुजरात रिजन के लिए अभी आने वाले पाँच दिनों की बात करेंगे और दो दिन आउटलिक की बात करेंगे तो गर्मी से अभी रहत नहीं मिलेगी अभी heat wave का condition और warm night आज और कल के लिए ये बना रहेगा आने वाले दिनों के लिए और coastal area के लिए गुजरात और सवराष्ट के जो coastal area है वहाँ सब्सक्राइब के लिए और जारी किया गया है और जो maximum temperature का forecast है आने वाले पाँच दिनों के लिए वह 45 degree Celsius के आसपास रहेगा अहमदाबाद के जो wind की speed है land region पे वो ज्यादा तर आज और कल के लिए light wind से थोड़ा सा ज्यादा wind रहेगी जहां जहां पे heat wave की warning दी गई है उन डिस्टिक में और इंजलर जारी किया गया है जो डिस्टिक है जहां पे heat wave की warning दी गई है और इसमें दो तीन डिस्टिक ऐसे हैं जहां पे warm night आज और कल के लिए दिया गया है वो है भाव नगर बडोदरा और एहमदाबाद